Hi friends, welcome to Fatima Papa's kitchen. आज अपन बनाते हैं रेगुलर रेसिपी, लेकिन एकदम थोड़ा सा डिफरेंट करते हुए अपन इसको बना, बनाने से अपने को थोड़ा डिफरेंट टेस्ट भी मिलता है और रेगुलर भी खाते से फीलिंग भी नहीं आता है। तो अपन आज बनाते हैं मेथी के भाजी से दाल, एकदम मज़ेदार और हेल्दी और अपन घर के में, घर के चीज़ों से ही ये दाल को बना सकते हैं। तो लीजिए शुरुआत करते हैं। इसमें थोड़ा सा अलग ये है कि Chanch ke Mirchi से अपन इसका तड़का देते हैं। यहाँ पे तुअर दाल बोलते हैं ना, उसको लेके अच्छा सा साफ धो लेके एक आधा घंटा पहले इसको भिगा लेना है। ये 300 ग्राम्स ली हूँ मैं, 300 ग्राम्स का मेजर बता रही हूँ दाल का। तो देखीजिए अब आप इसमें ऐड करते हैं methi bhaji। ये methi bhaji मैं घर में उगाई सो है, माइक्रोग्रीन्स, एकदम अच्छा सा एकदम fresh है। टू बंचेस ली हूँ मैं, पूरा अच्छा साफ़ कर दे के अपने को अच्छा सा छोटा रहते वक्त ही अपन इसको कट कर देना है। तो देखिए इस तरह से ले लेके टू बंचेस डाली हूँ मैं यहाँ पे। दाल अगर ज़्यादा क्वांटिटी होना समझे तो आप लोग भाजी कम कर ले सकते हैं, लेकिन भाजी खाना अच्छा है, लेकिन इसलिए टू बंचेस डाले तो अच्छा रहता है। और टमाटो से तीन कट करके डाली हूँ और दो टीस्पून मिर्ची पाउडर। अगर आप लोग ये प्लेस में ग्रीन चिल्ली से ऐड करना समझे तो ऐड कर ले सकते हैं। ये रेड चिल्ली पाउडर को स्किप कर दे के ग्रीन चिल्ली से ऐड कर सकते हैं। और वन टीस्पून हल्दी पाउडर डाल दे के पूरा अच्छा सा एक पूरे ingredients को पूरे एक बार अच्छा सा मिला लीजिए। मिला लेने से अपने को पूरा इक्वल होने मिल के अच्छा सा कुक होता है अपने को। और इसमें अपन ऐड करते हैं एक बड़े नींबू के साइज़ की इमली। इमली डालने से अपने को भाजी फीकी रहती है, लेकिन अपन इमली और टमाटो डालने से अपने को एकदम मज़ेदार बनता है ये। तो देखीजिए इस तरह से पूरे डाल दे के एक बार अच्छा सा मिक्स कर लेके अपन इसको लिड लगा दे के फोर फाइव विजिल्स लगाने से अपने को दाल एकदम अच्छा सा गल जाता है। तो देखीजिए यहाँ पे लिड को लगा दे के फोर फाइव विजिल्स आए बाद ये कम्प्लीटली ठंडा हो गए बाद अपन विजिल को नहीं उठाना है। विजिल पूरा कंप्लीट ठंडा हो गया बाद अपन इसको निकालना है। तो उसी वक्त भी अपने को थोड़ा पकने के चांसेस रहते हैं, इसलिए अपन विजिल को साथ ही पूरा गैस निकाल दे के अपन नहीं निकालना है। तो पूरा ठंडा हो गया बाद देखीजिए दाल पक के रेडी हो गया है पूरा अच्छा सा। ये टमाटोस, मेथी की भाजी और तुअर दाल पूरा अच्छा सा गल गए हैं। अपन एक बार घोटनी लेके पूरा अच्छा सा नरम कर लेना है। दूसरा ये है कि ये अपन स्वाद अनुसार नमक डाल लीजिए और अपने थोड़े जनों को अपने थोड़ा दाल दिखने से पसंद करते हैं, थोड़े लोग पूरा नरम घोटने से पसंद करते हैं। तो अपन यहाँ पे थोड़ा सा दाल दिखते सा जैसा मैं घोट ली हूँ मैं यहाँ पे इस तरह से घोट लेके पूरा एक बार अच्छा सा टमाटोस और भाजी पूरा अच्छा सा घोट लेके दाल थोड़ा थोड़ा दाल दाल रख लेके अपने को खाने से अपने को मज़े में बहुत मज़ेदार लगता है। तो इसको साइड में रख देके तड़के के लिए एक बाउल को चढ़ा के उसमें दो टेबलस्पून ऑयल को डाल के एक टीस्पून राई और एक टीस्पून ज़ीरा और अपन इसमें ऐड करते हैं। अगर अपन आप लोग लहसुन के भी ऐड कर ले सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं Chanch ke Mirchiyan डाल रही हूँ, इसलिए लहसुन को अवॉइड करी हूँ। और इसमें एक मुट्ठी भर करी लीव्स भी डाल दे के पूरा सिंपल तड़का है ये, क्योंकि ये Chanch ke Mirchiyan डालने से तड़का एकदम मज़ेदार बनता है। एक तो मज़ेदार बनता है, दूसरा ये है कि अपन दाल खाते सो समय ये मिर्चियों को भी चख लेके खा सकते हैं साइड डिश के जैसा, टू इन वन काम आते हैं। तो एक बार आप लोग ट्राई कर लीजिए इस तरह से। तो आप लोग इस पूरा अच्छा सा तड़का पूरा अच्छा सा रेडिश कलर में आ गए बाद अपन घेट के रख लिए सो दाल है ना, वो दाल को पूरा भी इसमें ऐड कर लेते हैं। ये दाल को डाले बाद अपन पूरा मिक्स कर लेके स्टव को बंद कर लेना है। स्टव को बंद नहीं कर मीन्स पूरा पक चुका है अपना दाल। तो अगर पतला थोड़ा सा गाढ़ा आप लोग की मर्ज़ी, कंसिस्टेंसी बोले सो आप लोग की मर्ज़ी, जैसा रख ले तो वैसा रख लेके पूरा तड़के में डाल दे के लिड को लगा देना है। लगा देने से वो तड़के का पूरा भाप अपने को पूरा दाल को पूरा अच्छा सा ऑब्जर्व कर लेके बहुत टेस्टी बनता है अपना दाल। कभी भी तड़का देने से आप लोग लिड को लगा दीजिए, एकदम मज़ेदार वो स्मोकी फ्लेवर अलग सा रहता है। तो अपना दाल बन के तैयार हो गया है। अपने चावल के साथ, रोटी के साथ, फुलके के साथ अच्छा सा एकदम अल्टीमेट डिश है और अच्छा सा कॉम्बिनेशन भी है। तो आप लोग बच्चे तो बहुत अच्छा मज़े से खाते हैं, अपने को दाल खाने के बच्चे बहुत ज़्यादा रहते हैं। तो इस तरह से देने से अपने के हेल्दी डिश अपन बच्चों को खिलाए जैसा होता है। तो आप लोग ये रेसिपी अगर आप लोग को ज़रूर पसंद आए तो आप लोग कमेंट्स में मेरे से शेयर कर लीजिए। अगर आप लोग को ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक करो, फ्रेंड्स को, रिलेटिव्स को शेयर करो और अच्छे अच्छे नए टेस्टी हेल्दी क्विक रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को ज़रूर Subscribe कर लीजिए। अगले वीडियो से फिर भी मिलते हैं। Thanks for watching.